Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study away of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और यहां पे यूपी बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए सामाजिक विज्ञान का हम मॉडल पेपर लेके आए हैं। आप इसको सैंपल पेपर भी कर सकते हैं या गेस पेपर करिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको इसमें बहुविकल्पी देखें, अति लघु उत्तरीय देंगे, दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय, चारे चारों टाइप के प्रश्नों को कवर करेंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। आपके हिस्ट्री, भूगोल, ज्योग्राफी, सिविक्स एंड इकोनॉमिक्स, यानी कह सकते हैं चारों चैप्टर का मैं आपको एक मॉडल पेपर में जोड़ को जोड़ के दूंगा। और 2022 का तैयारी कर रहे हैं तो अपने यूट्यूब चैनल SKM study को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मैंने class 10th social science का पूरा सिलेबस भी पढ़ा दिया है, एक ही वीडियो में पूरा अध्याय खत्म है, जाके आप पढ़ लीजिए। पूरा वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहां से वॉच करिए, ठीक है ना। तो पहला प्रश्न बहुविकल्पीय है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? झारखंड, गुजरात, राजस्थान या बिहार? तो जो गुजरात है, जो गुजरात है यहाँ पर क्या पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। यानी जो ब्लैक सॉइल किसको कहा जाता है? भारत के जो गुजरात राज्य को ब्लैक सॉइल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि गुजरात में काली मिट्टी पाई जाती है। अगला प्रश्न है, पेरियार रामास्वामी नायकर कौन था? जो पेरियार रामास्वामी नायकर था यह कौन था? एक वैज्ञानिक था, शिक्षाविद था, समाज सुधारक था या उक्त सभी? तो जो पेरियार रामास्वामी था, जो पेरियार नायकर रामास्वामी नायकर था, यह क्या था? यह वैज्ञानिक भी था, शिक्षाविद भी था, समाज सुधारक भी था, यानी कि उक्त में से सभी था। यानी कि यह वैज्ञानिक, शिक्षाविद, समाज सुधारक, यानी कि सभी था। कौन? पेरियार रामास्वामी नायकर। अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत है यह 1930 ईस्वी में किया गया। किसके नेतृत्व में किया गया था? कभी कभी पूछ लेता है तो याद याद रखना, गांधी जी की, यानी कि महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया। किस सन में? सन 1930 ईस्वी में। अब यहाँ पे है अति लघुत्तरीय प्रश्न। क्या है अति लघुत्तरीय प्रश्न? प्रश्न क्या है? पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कब और किसने किया?
जो पाकिस्तान है, इसका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किसने किया था? तो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक छात्र चौधरी रहमत अली और उसके तीन साथियों ने जनवरी 1933 ईस्वी में एक पैम्पलेट नाव और नेवर में सर्वप्रथम पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया गया। तो पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो पाकिस्तान शब्द का जो प्रयोग था वो चौधरी रहमत अली और उसके तीन साथियों ने किया था। किस सन में किया था? 1933 ईस्वी में। अगला प्रश्न है यहाँ पे, नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ किया गया समझाइए। जो नमक सत्याग्रह था इसे कब प्रारंभ किया गया? तो गांधी जी के द्वारा दिए गए मांग को वायसराय इरविन ने नहीं माना, तो गांधी जी ने अपने 78 साथियों के साथ 11 मार्च 1930 ईस्वी को नमक सत्याग्रह प्रारंभ किया। तो नमक सत्याग्रह प्रारंभ कब किया गया याद रखना। तो जो नमक सत्याग्रह का प्रारंभ किया गया था ये गांधी जी के द्वारा किया गया था, जो कि गांधी जी ने एक प्रस्ताव रख, रखा था वायसराय इरविन के सामने, और वायसराय इरविन ने उस प्रस्ताव को नहीं माना, जिसके उपरांत गांधी जी और ये 78 और साथियों को लेकर 11 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह को प्रारंभ कर दिया। अगला प्रश्न है, मुंबई पंतन से देश का कितना व्यापार होता है? जो मुंबई पंतन है, यानी कह सकते हैं जो मुंबई का पंतन बंदरगाह है, यहाँ पर सबसे अधिक कितना व्यापार होता है? तो एक चौथाई से अधिक जो व्यापार होता है वो मुंबई पंतन से ही होता है। अब यहाँ पे है लघु उत्तरी प्रश्न। प्रश्न क्या है? लोकतंत्र की परिभाषा व अर्थ बताइए। यानी कि लोकतंत्र की परिभाषा क्या होती है और इसका अर्थ क्या होता है समझाना है। तो उत्तर में क्या लिखेंगे? लोकतंत्र वह शासन है जिसमें सत्ता जनता के हाथ में होती है। इसका अर्थ यह है कि सरकार जनता के द्वारा ही चुना जाए। तो लोकतंत्र का अर्थ आपको समझ आया? लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है? लोकतंत्र का जो अर्थ होता है वह शासन से होता है, जिसमें सत्ता जो होता है वो जनता के हाथ में होता है। और इसका अर्थ यह है कि सरकार जनता द्वारा चुनी जाए। इसका निर्माण अंग्रेजी भाषा के दो शब्द डेमोस और क्रेसी क्रेसिया से हुआ है, और इसीलिए दोनों मिला देते हैं तो डेमोक्रेसी बन जाता है।
कहाँ से लिया गया है? डेमोज और क्रेसिया से, और दोनों को जब आप मिक्स करेंगे तो डेमोक्रेसी बन जाता है। डेमोक्रेसी का ये अर्थ क्या होता है? लोकतंत्र होता है। और लोकतंत्र वह शासन है जिसका सत्ता किसके हाथ में होता है? जनता के हाथ में होता है। जिसको चाहे वो प्रधानमंत्री बना दे, जिसको चाहे वो मुख्यमंत्री बना दे। लोकतंत्र की अन्य परिभाषा क्या होता है? लोकतंत्र वह शासन व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भाग हो, यानी कि उसमें भाग लेता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, एक संगठित एक संगठित क्षेत्र क्या है, इसके कोई लाभ लिखिए। तो एक संगठित क्षेत्रक क्या होते हैं और इसका लाभ लिखना है। तो संगठित क्षेत्र को औपचारिक क्षेत्रक भी कहते हैं। जो संगठित क्षेत्रक होता है इसे क्या कहते हैं? औपचारिक क्षेत्रक भी कहते हैं। वह क्षेत्रक जिसमें श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा में लाभ हो, जैसे पेंशन और उपदान, तो उसे हम लोग को हम लोग संगठित क्षेत्रक कहते हैं। इसके लाभ क्या क्या है? तो पहला लाभ होता है इससे श्रमिकों के सुरक्षा में लाभ प्राप्त होता है। जो संगठित क्षेत्रक होता है इसके द्वारा क्या होता है, जो श्रमिक श्रमिक होते हैं तो श्रमिकों के सुरक्षा को लाभ प्राप्त होता है। दूसरा, श्रमिकों की रक्षा के लिए श्रमिक संघ बना है। यदि अतिरिक्त काम लिया जाए तो उसका अतिरिक्त भी भुगतान किया जाए। तो यह हमारा एक संगठित क्षेत्रक क्या होता है, उदाहरण है। अब यहाँ पे है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला प्रश्न क्या है? अर्थव्यवस्था के असंगठित क्षेत्र में श्रमिकों के किन्हीं तीन समस्याओं का उल्लेख कीजिए। तो उत्तर में क्या लिखेंगे? जहां पर श्रमिक संघ नहीं बना है, अर्थात जहां पर असंगठित क्षेत्र है वहां पर श्रमिकों का शोषण किया जाता है, जिसकी तीन समस्याएं निम्न हैं। पहला क्या है? असंगठित क्षेत्र में श्रमिकों के नौकरी की सुरक्षा नहीं होती है, उन्हें बिना कारण के निकाला जा सकता है। दूसरा, उन्हें छुट्टियां कम दी जाती है, यदि कोई बीमार हो जाता है तो उसके लिए भुगतान नहीं किया जाता। इससे किसानों व श्रमिकों को बहुत कष्ट झेलना पड़ता है। तीसरा, असंगठित क्षेत्र में श्रमिकों से काम अधिक लिया जाता है, काम अधिक न होने पर उन्हें काम से निकाल दिया जाता है। अतः उपर्युक्त समस्याओं को दूर करने के लिए संगठित क्षेत्र का आवश्यक होना जरूरी होता है। तो ये class tenth UP board 2022 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मॉडल पेपर, इसको आप पढ़ लीजिए साइंस का। ऐसी वीडियो चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।